हेलो स्टूडेंट्स, हमने ज्योग्राफी का एक चैप्टर डिस्कस कर लिया है। आज हम स्टार्ट कर रहे हैं history का chapter seventh, way of life in villages and towns, मतलब कि किस तरह की लाइफ स्पैन होती है विलेजेस में और टाउन्स में, ठीक है। फर्स्ट है हमारा अर्बनाइजेशन। अर्बनाइजेशन क्या होता है? अर्बनाइजेशन मतलब कि, अ, जैसे सिटीज़ में और इंडस्ट्रियल एरियाज़ को हम क्या कहते हैं, अर्बन। जहाँ पर इंडस्ट्रीज़ वगैरह डेवलप होती है उन एरियाज़ को हम अर्बन कहते हैं और उस प्रोसेस को हम अर्बनाइजेशन कहते हैं, ठीक है। Process of second urbanization started during the Mauryan period and specially during the rules of Chandragupta. जो अर्बनाइजेशन है वो स्टार्ट हुआ था, सेकेंड अर्बनाइजेशन ये स्टार्ट हुआ था मौर्यन पीरियड के दौरान या फिर, अ, चंद्रगुप्त के दौरान, चंद्रगुप्त मौर्य के जो रूल्स आए थे उसके दौरान एंड अशोका, ठीक है। The use of iron begin in the Indian subcontinent around three thousand years ago, ठीक है। आयरन का जो यूज़ है इंडिया में वो स्टार्ट हो गया था लगभग तीन हज़ार साल पहले। जो पीरियड है around four hundred B C, saw the growth of cities. हम देखते हैं कि फोर हंड्रेड बी सी पीरियड से पहले ही हम सिटीज़ को ग्रो होते देख रहे हैं और क्या है, ट्रेड इंक्रीज हो रहा है, commerce and growth of crafts, ठीक है, ये ग्राथ, ये ग्रोथ हो रही है। तो इसलिए जो हिस्टोरियंस है इसको क्या कहते हैं, अ, इसको एज एज सेकंड अर्बनाइजेशन, ठीक, इसलिए इसको क्या कहा है, सेकंड अर्बनाइजेशन कहा है। अब एग्रीकल्चरल प्रोडक्शन है led to increase in food supply. Agricultural production मतलब एग्रीकल्चर इंक्रीज होगा तो फूड, फूड सप्लाई इंक्रीज होगा, है ना, क्योंकि एग्रीकल्चर में तो हमारी जो क्रॉप्स है वो प्रोड्यूस होगी, उससे हमें फूड जो मिलता है वो फूड सप्लाई इंक्रीज होगा, ठीक है। The Nandas built a canal at Kalinga and Chola king, ठीक है। Karikala provide irrigation facilities from the river Kaveri, ठीक है। जो नंदास है उन्होंने एक कैनाल बनाई थी at Kalinga and Chola king और कैरिकेला, जो कि इरिगेशन फैसिलिटी प्रोवाइड करते हैं। इरिगेशन फैसिलिटी मतलब कि खेतों में पानी देने के लिए फैसिलिटी प्रोवाइड करते हैं कावेरी रिवर से। एक्सेस फूड वहाँ से ट्रेड किया जाता है, ट्रेड मतलब व्यापार किया जाता है, वहाँ से एक्सेस में फूड लिया जाता है वहाँ से, और अदर चीज़ें भी और चीज़ें भी वहाँ से ली जाती है, जो कि establishment of the new trade centre, जिससे एक नया ट्रेड सेंटर यानी व्यापार का नया एक सेंटर बनाया, जो कि बाद में ग्रो हो गया बिग सिटीज़ में, फिर वो बिग सिटीज़ में कन्वर्ट हो गया एंड टाउन्स में बन गया। कुछ टाउन्स जैसे पाटलिपुत्र, हमने चंद्रगुप्त मौर्य कि उसमें पाटलिपुत्र के बारे में पढ़ा था। पाटलिपुत्र जैसे जगह टाउन है, और क्या है, मथुरा है, काशी है कोसला है एंड उज्जैन है। ये बहुत बहुत जल्दी फास्ट फास्टली बहुत ग्रो हुए थे। इसमें रीज़न क्या था ग्रो होने का? क्योंकि यहाँ पे रिवर है और रिवर से इरिगेशन फैसिलिटी मिली फार्मर्स को और फ़ूड सप्लाई और और अदर जो गुड्स है वहाँ का ट्रेड इंक्रीज हुआ, जिससे यहाँ पर क्या हुआ, बहुत ज़्यादा ट्रेड इंक्रीज हुआ और अर्बनाइजेशन बढ़ गया यहाँ पर। तो साउथ टाउन्स है, जैसे तंजावुर है और हमारा है अरिकमेडु है और मदुराई है, पुहार एंड मामल्लापुरम है, ये भी ग्रो हुए थे ड्यूरिंग दिस पीरियड इस इस टाइम पे ये भी ग्रो हुए थे, ठीक है। अब है हमारा पॉलिटिकल एंड एडमिनिस्ट्रेशन सेंटर्स, ठीक है, कहाँ पर पॉलिटिकल और एडमिनिस्ट्रेशन सेंटर बनाए थे, ठीक है। कुछ अर्बन सेंटर्स है वो as a political centre of administration grow हो गए थे, जैसे इनमें से हम देखते हैं हस्तिनापुर है, हस्तिनापुर है, राज राजगरिया है, ठीक है, जिसको मगध कहते थे पहले, और कौशाम्बी है, जिस वत्सा एंड क्या है श्रावस्ती, कोसला, ये जो सिटीज़ है ये ग्रो हुई है as a capitals and powerful kingdom. कि पॉलिटिकल एडमिनिस्ट्रेशन सेंटर का मतलब है ये है कि जिनको अर्बन जिनको अर्बन सेंटर घोषित कर दिया गया, पॉलिटिकल मतलब राजनीतिक तौर पर रिटर्न में जिनको पॉलिटिकल सेंटर बना दिया गया है, ठीक है। अब आता है ट्रेड सेंटर, मतलब जहाँ से मेनली व्यापार किया जाता है, ठीक है, जिनको ट्रेड सेंटर बनाया गया है। कुछ टाउन्स है वर सेंटर ऑफ ट्रेड, जिनको ट्रेड का सेंटर बना दिया गया है। ये अर्बन सेंटर्स है, ये विलेजेस से कनेक्ट होते हैं, जो कि विलेजर्स की हेल्प करते हैं अपने टू एक्सचेंज देयर प्रोड्यूस, अपने जो भी प्रोड्यूस मतलब जो भी ये uh, लोग ग्रो करते हैं उस चीज़ को ये एक्सचेंज कर सके। जैसे उज्जैन है, नासिक है एंड काशी है, ये अर्बन सेंटर्स की तरह डेवलप हुए हैं। और है हमारे पास भरूच है, ये एक मेजर पोर्ट बन गया है, ठीक है। नेक्स्ट है रिलीजियस सेंटर। कुछ सेंटर्स ऐसे भी हैं जिनको concentrated on the spread of religions, religion को बढ़ावा दे रहे हैं, जैसे बुद्धिज़्म है, जैनिज़्म और हिंदुइज्म है, ठीक है। रिलीजियस तो पता ही होगा, धर्म, धार्मिक स्थल जिनको हम बोलते हैं। नागार्जुन कांडा है जैसे, and Amaravati were important religious centres. ये दो, ये दो क्या है, इंपॉर्टेंट रिलीजियस सेंटर है। वैशाली, उज्जैन, काशी, मदुराई एंड मथुरा, ये वो, ये फेमस सिटीज है हिंदू रिलीजन्स के लिए, ठीक है। कल हम कंस्ट्रक्शन ऑफ टाउन डिस्कस करेंगे।